हमारे बाल जितने हैं अगर उतने भी रह जाए ना तो इंसान खुद को ना तसल्ली देता है कि भगवान ने मेरे बालों को बचा लिया है लेकिन जब भी वो बाल धोता है और इतने इतने गुच्छे दिखते है नो तो इंसान डप्रेशन में जाना स्टार्ट हो जाता है कैसे हो आप सब उमीद करती हूँ सब बहुत अच्छे हैं सबके लाइफ बहुत अमेजिंग चल रही है प्लीज रिक्वेस्ट है अगर चैनल पे नए हैं अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे प्लीज स्टार्टिंग नहीं वीडियो को लाइक कर दीजे क्योंकि मैं बहुत मेहनत कर रही हूँ अच्छी अच्छी रेमेडिस लाने की लेकिन चैनल के इंगेजमेंट बहुत कम हो गई है प्लीज वीडियो को लाइक करिए ताकि हम दबार से उस रीच तक पहुंच सके आपको फाइदा हो रहा है तो यार दस लोगों को और हो जाए इससे बहतर क्या चीज होगी एक्स्प्लेइन करने से पहले हम फर्स्टेप कर लेते हैं रेमेडि का उसे टाइम लेगेगा तब तक मैं आपको पूरी आउटलाइन ब्रीफ कर दूँगी सबसे बहले मुझे चाहिए अनियन ठीक है लेकिन आज पहले मैं इस्तिमाल करने वाली हूँ इसका छिलका जो कि यहां पे मैंने एक पैन लिया है इसमें मैंने आलेडी पानी को बॉयल कर लिया था ठीक है और जो हम लोग अनियन की रूट को फैंक देते हैं तो आज यह भी प्याज का पूरा छिलका ठीक है अब मैं चाकु से ही इसे कर रही हूँ मिक्स ठीक है इस चाकु से बस किसी का मडर निक रहे है आपके लिए अच्छी सी रेमेडी हम शूट कर रहे हैं अब मैं वेट करूंगी इसका बॉयल होने का क्योंकि यह हमारा इस रेमेडी का फर्स चलिए अब स्टार्ट करते हैं आगे का प्रोसेस जब यहम प्याज को काटने लगते है उसमें बहुत तीक्षन सी स्मेल आती है जो आँखों में लगती है सल्फर की वज़ा से बालों के लिए वह बहुत अच्छा काम करता है बालों की रीग्रोथ के लिए इसलिए देगा कुछ टाइम से मार्केट में बहुत ज़ादा ट्रेंड आ गया अनियन टोनर अनियन शैंपू अनियन ओयल कुछ लोगों पर बहुत अच्छा रिजल्ट आया कुछ पे नहीं आया तो आज की रेमिडी इसी के रिलेटेड है लेकिन जब भी आप इस रेमिडी को परफॉर्म करेंगे ना आप पहले लगा के देखना कुछ लोगों के सर में ना सलफर की इरिटेशन होती है तो प्लीज आप लोग इस रेमिडी को अवाइट करना पहले एक बार करके देखना और रिजल्ट आपको बहुत अमेजिंग मिलेगा अगर आपके बालों को यह रेमिडी पहले तो सुनने में आता था कि लेडिस को यह दिक्कत कभी कबार होती है अब तो ऐसे होगे टेनिया इंफेक्शन इतना कॉमन होगे यहां से पैच आ रहा है यहां से पैच आ रहा है और फीमेल्स बहुत जादा परिशान है तो यह रेमिडी है उन सब के लिए तो चलिए स तो जो हमारा सेकिंड सेप वो क्या है हमें जो है अनियन चाहिए ठीक है यह मैंने प्याज ले लिया इसके मैंने छोटे-चोटे टुकडे करके इसमें डाल दिये इस तरह से ठीक है और मुझे इसको करना है कम्प्लीटली ग्राइंड यह हमारा है सेकिंड स्टेप यह डाल अब मैंने इसको लगाया मिक्सी बे तो आप लोग देख रहे है कि पूरा पानी जो है उसका कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है तो एक तरह से हमारा टोनर बन रहा है जो हमारे हेर पे काम करने वाला है तो इसे आपको जो है इस तरह से बीच वीच में हिलाते रहना है ठी आपको यह न लगे कि बस 20-30 मेल पानी रह गया उतना हमारे लिए सफिशेंट है तो आप देख लीजिए प्याज के छिलके जो है आज आज आपके लिए जादो ही काम करने वाले है यह हमारा पानी बॉल कर रहा है तब तक हम क्या करने वाले है तो यह प्याज का पेस्ट ब पेस्ट को जो है इस तरह से डाल लेंगे क्योंकि आपको जो है पेस्ट आपके किसी काम कानी है आपके काम का है इसका पानी तो यह इस तरह से कपडा लिया नीचे आप देखे कि इसका जूस है वो पूरा निकल चुका है आप जो है इस जूस को इस तरह से निचोड लेंग अब लिए इसमें एड करना है यह वाला मिक्षर आपको दिखा था कि बिलकुल यह थिक हो जाए तब आपको गैस को बन कर देना है मैंने भी कर दिया है गैस को बन और यह काफी थिक हो गया है इसकी कंसिस्टेंसी और आप देखेंगे कि मैं इतना पानी डाला था जैसे हम अब मैं इसमें यह वाला मिक्षर कर दूंगी एड जो मैंने यह वाला पानी इसका निकाला इसके बाद मुझे इसे करना है अच्छे से मिक्स तो यह हमारा हेर ग्रोथ सीरम रेडी हो चुका है जिन भी लोगों में गंजापन आ गया बहुत काम उमर में क्यूंकि मेंली वह अब आगे से बाल जड़ना शुरू हो जाते है तो यह फॉलिकल को हैल्डी करेगा उनकी रूट्स में जितनी ब्लॉकेश है उसे क्लीन करेगा इसका थंडा होने का वेट करना है उसके बाद आपको क्या करना है मैं आगे आगे बताती हूँ अब आपको क्या करना है तोनर आपको थंडा हो गया आपको सिमिलर वे में जैसे मैंने बहुत सारी रेमेडी में बताया कि 10 रुपीज की स्प्रे बॉटल लेनी है और इसे आप फ्रिज में स्टोर कर लीजिए डेली जो है आप इसको बालों पे स्प्रे करिये लड़के और लड़किया हफते में तीन बा किसी के बालों को सूट नहीं करता है जैसे कि मैं अपनी बात करूँ अगर मैं अन्यन जूस लगाती हूं तो मुझे हलके हलके इरिटेशन होती है तो मैं अवोइड करती हूं आप लोग भी जब इस रेमेडी को करें पहले हलके सेरिया में लगाकर देख ले अगर हमारे चैनल पर वीडियो नहीं देखें आप जाके देखें आपको बहुत अच्छी अच्छी रेमेडी मिलेंगी जिनके बहुत अमेजिंग रिजल्ट है जो लोगों ने खुद से शेयर किये हैं कई वारना हमें डाउट होता है पता नहीं रेमेडी अच्छी है या इनका जाएगा तक भी बारना हमें बहुता है तो उसका डाउट क्लियर करने के लिए जो चैनल यहां प्यारा है टॉक्टर उपास्तना वहरा यह चैनल जो है इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में आड़ करें जहां सिरफ मेरे पेशन्ट की जरनी है आप जरनी जाके देखें अगर भी तक भी वीडियो को लाइक करना है इसके साथ में आपके डाइट होना बहुत इंपोर्टेंट अब मानिया आपके रेमेडी बहुत अच्छा काम करना स्टार्ट करी है 50% उसने अच्छा काम कर दिया लेकिन 50% आपके लाइट पे भी डिपेंड करेगी तो आपको क्य चीज में सबसे ज़्यादा विटामिन ही होता है ये भी मैंने बहुत बार एक्स्प्लेइन किया है तो उम्मीद करती हूँ कि आप छोटे-छोटे चेंजिस अपने लाइफ में लाएंगे नेंद अच्छे से लेंगे और कैमिकल फ्री शैंपू को यूज करेंगे आप एक लुज में लेंद कर्णाओ में अच्छा तो आप अपना एक्सक्पिरेस श्यार कशी चाहें आपको यह कैसा लगा यहां नेक्सिरिंस है लुज वे ने звिद कि अवक्षा ल्हां में फ्यूजकर, विड़को सी बता दिख सोग यह अवा सुष्णल बटाते हैं पी जिख कोष्टी नहीं ले सकता तो घर पे भी कर से लिए अच्छे है और इससे पहले आपने और भी पर ट्रीट्मेंट्स लिया लिया और बहुत लगाया घर भी बहुत लगाया तो कुछ नहीं आठागा एक चोटा समय सवाल ये पूछना चाहूँगा बहुत से लोग कहते हैं बता कि जो और लोग बैठे हैं ना तो उनको ये लगता है कि ये चीजे बहुत कोस्टली है जो या फिर जो मैडम मेडिसन दे रही हो बहुत कोस्टली है तो आप से सवाल कुछ दोगा इससे पहले भी आपने और कहीं पर ट्रीट्मेंट्स लिया तो क्या वहां पर भी तो उतनी अच्छी बात है ऐक और चीज यह कि बहुत से नों के मन में यह सवाल होता है जो आयरवेदा है वो स्लोग करता है एस कंपेर टू एलोपैथी होती है जो हमारी अंग्रेजी दवाया होती है लेकिन वो जब आपने कोई अंग्रेजी दवायी कर गाई जैसे आपका ठीक फिर उसके बाद दुबारा बढ़ गया लेकिन यहां पर आपको थोड़ा साइड एफेक्ट बगएरा कुछ भी और जो स्टाफ है डॉक्टर अपासना वहरा का वेदा अवेदा अवाज अच्छी हांका फेस उनका बहुत संदर है क्योंकि मैं ओर लेडी नोंके फेस कोई देख के सबाते हैंगी अगरी इनका फेस कुछ साइंग कर रहे है तो हमारा भी करेंगा पासना वहरा अच्छी ठीक है ऐसी आप ट्रस्ट रखें क्योंता अच्छी ठीक है एक्रण्प्राओन करना अच्छी रिखनाओ अच्छी तो हमारा थीव ने ने आप ग्राओन ने फैन्नम देख ग्राओन कर दो हमने अच्छी ठीक है